सर्दी कितनी भी बढ़ जाए, लेकिन दिल्ली की सियासत हमेशा गर्म ही रहती है। बार पलटवार का दौर हमेशा जारी रहता है। यहाँ की सियासत किसी अखाड़े से कम नहीं होती। आम आदमी पार्टी पर भ्रष्टाचार का आरोप भाजपा के लिए उकेरने के काम में आता है, वहीं केजरीवाल के लिए भी कभी पीछा न छोड़ने वाली खुजली की तरह है। हालांकि भाजपा जिस तरह केजरीवाल के भ्रष्टाचार को लेकर लगातार प्रहार कर रही है और बयानों में जो बातें सामने निकल कर आ रही है, लगता है केजरीवाल को जेल भेजने की तैयारी पूरी कर ली है। और ऐसा भाजपा के बयानों से ज़्यादा आम आदमी पार्टी के बयानों से लग रहा है। भाजपा कहती है भ्रष्टाचारी केजरीवाल की जगह जेल में है, तो वहीं आम आदमी पार्टी कहती है केजरीवाल को फंसाने के लिए, सत्ता से हटाने के लिए केजरीवाल को bjp जेल भेजने वाली है। इस मुद्दे पर लगातार दोनों पार्टियां में संग्राम मचा हुआ है। आज की बात करें तो दोनों दलों ने एक दूसरे पर गंभीर से गंभीर आरोप लगाए हैं। bjp की बात करें तो दिल्ली जल बोर्ड के एसटीपी घोटाले के विरुद्ध दिल्ली भाजपा का जल बोर्ड मुख्यालय पर प्रदर्शन हुआ। इसमें दिल्ली भाजपा कार्यकर्ताओं ने दिल्ली भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा, नेता प्रतिपक्ष रामवीर सिंह बिधूड़ी और कई भाजपा नेताओं ने केजरीवाल सरकार पर जल बोर्ड घोटाले को लेकर कई सनसनीखेज खुलासे किए। क्या-क्या खुलासे किए ये आगे बताऊंगा, लेकिन आज केजरीवाल सरकार की ओर से भी एक अहम बैठक, यूं कहें कि प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए ये बताई गई कि गिरफ्तारी के बाद केजरीवाल इस्तीफा दे या जेल से सरकार चलाएं। आज से MaiBhiKejriwal हस्ताक्षर अभियान शुरू किया गया है। इसके तहत लोगों से राय ली जाएंगी कि केजरीवाल को क्या करना चाहिए। इन सारी मुद्दों पर हम आपके साथ डिटेल में बात करेंगे। खबर शुरू करने से पहले आप सभी को नमस्कार। आप देख रहे हैं janmat ki pukar आर के जायसवाल के साथ। दिल्ली भाजपा अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा कहते हैं केजरीवाल की राजनीति झूठ, धोखा, फरेब और लूट की राजनीति है, जिसे दिल्ली की जनता एक दिन उखाड़ कर फेंकेगी। और ऐसा उन्होंने क्यों कहा, बताते हैं। वीरेंद्र सचदेवा कहते हैं कि 1200 करोड़ रुपए के टेंडर को 1546 करोड़ रुपए में लगाया गया और फिर उसे 1938 करोड़ रुपए कर दिया गया। इस तरह से जल बोर्ड को लूटने का काम केजरीवाल सरकार ने किया। दिल्ली भाजपा अध्यक्ष आगे कहते हैं, आज दिल्ली में पानी को लेकर एक तरह एक तरफ केजरीवाल सरकार ने लूट मचाया है, तो दूसरी तरफ दिल्ली की जनता बदबूदार पानी पीने को मजबूर है। इतना ही नहीं, औरतें आज टैंकरों के सामने लाइन लगाने को मजबूर है। उन्होंने कहा कि आज केजरीवाल ने दिल्ली को रहने लायक छोड़ा ही नहीं है और हर चीज में भ्रष्टाचार और चोरी करते हैं।
वे कहते हैं कि नौ साल से सीवर लाइन डाली जा रही है और तीन बार पेमेंट भी हो चुका है, लेकिन काम के नाम पर अभी भी कुछ नहीं है। ये सारी बातें बताती है कि kejriwal राजनीति झूठ, धोखा, फरेब और लूट की राजनीति है, जिसे दिल्ली की जनता एक दिन उखाड़ फेंकेगी। इस तरह से भाजपा ने शराब घोटाले के बाद अब जल बोर्ड घोटाले को लेकर इस तरह से हमलावर हैं। वहीं आम आदमी पार्टी की बात करें तो आज MaiBhiKejriwal हस्ताक्षर अभियान का ऐलान किया गया। इस दौरान आम आदमी पार्टी के दिल्ली प्रदेश संयोजक एवं कैबिनेट मंत्री गोपाल राय, राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा, आम आदमी पार्टी दिल्ली प्रदेश के उपाध्यक्ष तथा दिल्ली सरकार के पूर्व कानून मंत्री जितेंद्र सिंह तोमर भी मौजूद थे। गोपाल राय ने ऐलान किया कि एक दिसंबर से 20 दिसंबर तक दिल्ली वालों से पूछा जाएगा कि अगर गिरफ्तारी होती है तो क्या सीएम अरविंद kejriwal को इस्तीफा दे देना चाहिए या नहीं। वे आगे कहते हैं, फर्जी केस में मनीष सिसोदिया, सत्येंद्र जैन, संजय सिंह को जेल भेजने के बाद ही भी भाजपा आम आदमी पार्टी को तोड़ नहीं पाई तो अब अरविंद kejriwal को गिरफ्तार कराना चाहती है। इसलिए आम आदमी पार्टी ने अपने विधायकों, पार्षदों और कार्यकर्ताओं की राय से लोगों के बीच जाने का फैसला किया है। इस पर वीरेंद्र सचदेवा ने पलटवार करते हुए कहते हैं, आप नेता घर घर जाकर हस्ताक्षर अभियान चलाने के लिए स्वतंत्र हैं, लेकिन जब वे जाएं तो उन्हें लोगों से सवालों का जवाब देने के लिए तैयार रहना चाहिए कि आप नेताओं ने शराब घोटाले, जल बोर्ड घोटाला, टैंकर घोटाला, पैनिक बटन घोटाला, स्कूल रूम घोटाला कैसे किया और आप नेताओं ने नागरिक सुरक्षा स्वयंसेवकों, अतिथि शिक्षकों, पैरामेडिकल स्टाफ, अन्य संविदा कर्मचारियों के जीवन के साथ क्यों खेला। वहीं राज्यसभा सांसद राघव चड्ढा कहते हैं कि भाजपा पूरे देश में केवल अरविंद kejriwal को अपनी चुनौती समझती है। जैसे कंस को पता था कि भगवान श्री कृष्ण उनका अंत करेंगे, वैसे ही भाजपा भी अच्छी तरह जानती है कि अरविंद kejriwal के हाथों ही भाजपा की गंदी राजनीति समाप्त होगी और चुनावी मैदान में चुनाव हारेगी। जल बोर्ड घोटाले की बात है तो आज ओखला में एशिया का सबसे बड़ा वेस्ट वाटर ट्रीटमेंट प्लांट तैयार करवा रही है kejriwal सरकार, जिसका निरीक्षण जल मंत्री आतिशी ने किया है। जल मंत्री आतिशी कहती हैं कि ये पाँच सौ चौंसठ एम एल डी क्षमता वाला प्लांट यमुना को साफ करने के अभियान में गेम चेंजर साबित होगा।
इस तरह से दावे भी हो रहे हैं, तीखे हमले भी दोनों पार्टियों की ओर से किए जा रहे हैं। हालांकि कांग्रेस का जल बोर्ड घोटाले को लेकर कोई बयान सामने नहीं आया है। जैसे इस मुद्दे पर कोई नई अपडेट सामने आएगी हम फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए नमस्कार। आखिर तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपने हमारा अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं फिर किसी और खबरों के साथ। नमस्कार।